शाहपुर के रैत ब्लोक में चल रही मत करना के नतीजे आने शुरू हो गए थे रैत में 26 ब्लोक स्मिती सदस्यों और 4 जिला परशत बाड की सीटों के मतों की गणना होई जिसमें से 26 ब्लोक स्मिती सदस्यों के नतीजे घोशित हो चुके हैं जबकि जिलापरशत सदस्यों में अभी भतल्ला बाड से ही नतीजे घोशित हुए हैं भतल्ला बाड से रितिका शर्मा ने जीत हासल की है जबकि चड़ी बाड से पंकर शर्मा ने जीत हासल की है पहीन बढ़ियाडा, बाड और मंज ग्राम बाड के नतीजे भी आ चुके हैं इन नतीजों के आने के बाद अब राजनितिक दलों ने भी अपने अपने दावी ठोक ने शुरू कर दिये हैं कॉंग्रेस के प्रदीश महासचिव केबल सिंग पठानिय ने इसे कॉंग्रेस की जीत बताया उन्होंने 26 में से 18 सीट जबकि जिलापरशित की दोनों सीटों पर भी अपना ही दाबाठो का है कि सापर मैं कॉंग्रेस के परधान उपरधान बाड़ पंच जीत के आए हैं उससे पहले नगरपाल का कांग्रेस मर्पित नगरपाल का बनी है और आज जो चुनाब गरना चुनाब मत गरना चल रही है मैं धन्यवाद करना चाहता हूं बतरला और चड़ीवाड के लोगों का जिन्होंने कांगर्स पार्टी की मामंतरी शितका शर्मा युगा कांगर्स के अध्यक साथ हमारे पंग्पूजी उनको भारी मतों से जो है उन्हें जाए है तमाम सापर वासियों का अगर मत दाताओं का मैं धन्यवाद करना चाहूंगा ब्लोक समिती की जन्द गनना खटम हो चुकी है और मैं उसके लिए भी तमाम हमारे कार्य करता हूं का भी मैं धन्यवाद करना चाहता हूं कि उन्होंने पूर जोर समर्थन जो है 26 मैं से 18 लोग जो हैं कॉंगर्स के ब्लॉक समिती में जीत के आए हैं और मुझे आब विश्वास है कि अब कॉंगोस का पताका ब्लॉक्समिती में भी लागाएगा और जिला परसद में हम चार की चार सीटे जीतेंगे ये मारा दावा है ये भी तमाम सरकारी करमचारियों का जो दिन रात इस महायग्य मैंनों ने मेनत की है उनका मैं तैदित से ध हूं ये जो मत्दान हुआ है इसमें कॉंगोस पार्टी का पताका लह रहाया है आने वाला 2022 में एक बार फिर साब़ेख में प्रदेश के अंदर भी मैं कहता हूं पार्टी की सरकार बनेंगी आज परतिस बर्द के चुनाब नतिजह आये हैं उसमें कॉंगोस में परसद ब् पार्ट की दो हजार भाई में अपना सरकार बनाई